वैसे तो वेट ट्रेनिंग जिम के अंदर सबसे सेफेस्ट वर्कआउट रूटीन बोला जाता है, बट कुछ थोड़ी सी मिस्टेक्स के कारण हमको इंजरीज आ सकती हैं। ऐसी कुछ इंजरीज हमारे को flat dumbbell press में भी आती हैं। जब हम flat dumbbell press करते हैं और डंबल को नीचे ज़मीन से उठाते हैं तो हमारे लोअर बैक के ऊपर फोर्सेस बढ़ जाते हैं। डंबल कम हो तो फोर्सेस कम होते हैं, बट डंबल का वेट अगर ज़्यादा हो तो आपके फोर्सेस बढ़ जाएंगे लोअर बैक के ऊपर। सेकेंड पार्ट के ऊपर जब आप डंबल को ऊपर उठाते हैं तो हमको आर्म कर्ल करना पड़ता है, तो अगर वजन कम है तो आपके बाइसेप के ऊपर लोड कम आएगा, बट जैसे ही हम उसके ऊपर लोड बढ़ाएंगे तो आपके बाइसेप के ऊपर फोर्सेस बढ़ जाएंगे। उसके बाद जब हम एक्सरसाइज की रूटीन करेंगे और करने के बाद जब हम डंबल को नीचे रखेंगे तो डंबल को तीन तरीकों से नीचे रखा जाता है और तीनों रूटीन के ऊपर अगर वजन कम है तो आपके शोल्डर जॉइंट के ऊपर फोर्सेस कम आएंगे, बट वजन अगर ज़्यादा है तो आपके शोल्डर जॉइंट के ऊपर फोर्सेस बढ़ जाएंगे। अगर इन्हीं इंजरीज को ओवरकम करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा कि डंबल को आपको डंबल रैक से उठाना पड़ेगा, बेंच के ऊपर जाके बैठना पड़ेगा और डंबल को अपने नी जॉइंट के ऊपर रखना पड़ेगा। डंबल को अपने हिप जॉइंट के पास ना रखें, नी जॉइंट के ऊपर रखें ताकि आप आराम से वो लिफ्ट कर पाएँ। उसके बाद आप एक्सरसाइज करेंगे और करने के बाद उसी डंबल को उसी नी के ऊपर रख के वापस ले आएंगे और बेंच को एज अ डंबल रैक ही ट्रीट करेंगे और डंबल को वहीं रख देंगे और उसके बाद शुरू करने के लिए आप उसी जगह से आपको डंबल को as a dumbbell rack treat करके शुरू करना पड़ेगा।